जब समझ ना आए कि क्या बनाऊँ, कौन सी सब्ज़ी बनाऊँ तो 5 मिनट में ये रेसिपी बनाएँ। बहुत ही टेस्टी बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इसके साथ में ना आपको सब्ज़ी और दाल की ज़रूरत नहीं, आप इसके साथ में रोटी, चावल ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कुक विद Renu में। तो आज मैं आई, लाई हूँ आप लोगों के लिए टमाटर की चटनी की रेसिपी। तो ये बिल्कुल नए तरीके से बनाएँगे, बहुत ही ज़्यादा चटपटी और चटाकेदार ये चटनी की रेसिपी है फ्रेंड्स, आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप सबसे पहले मेरी वीडियो को देख पाएँ। चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन और इसमें डाल दिया है सरसों का तेल। यहाँ पे तेल मैंने दो से तीन चम्मच डाला है, छोटे चम्मच के बराबर है ये। और इसको गर्म होने देंगे, फिर इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ पे टमाटर को हमें साबुत ही नहीं डालना है, एक टमाटर में दो टुकड़े कर लेने हैं। तो यहाँ पे टोटल मैंने तीन टमाटर का यूज़ किया है, तो यहाँ पे छः टुकड़े हो गए हैं। तो इस तरीके से हम पैन में रख देंगे, ये देख पा रहे होंगे आप लोग वीडियो में। और इस तरीके से रखने के बाद अब इसमें हम ऐड कर देंगे आठ से दस कलियाँ लहसुन की, और इसमें मिर्ची भी ऐड कर देंगे हरी वाली। आप चाहें तो रेड वाली भी डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो रेड भी डाल सकते हैं, रेड और ग्रीन दोनों ही ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च डाली है और थोड़ी सी अदरक कट करके डाल दिया है। तो अब हम इन्हें ना ढक के पकाएंगे करीब दो से तीन मिनट, ताकि ये टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और बहुत ही अच्छे से पक जाए अंदर तक। ढक के दो मिनट पकाने के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं, क्योंकि पहले मैंने नमक नहीं डाला, मैं भूल गई थी। तो ऊपर से इस तरीके से नमक टमाटर के ऊपर डाल देंगे, इससे क्या होगा कि छिलका बहुत ही आसानी से इसका हट जाएगा और टमाटर गल जाएंगे अच्छे से, चटनी बनाने में आसानी होगी। तो ये देखिए मैंने ढक दिया है और इसको पकने देते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए टमाटर और ये लहसुन वगैरह सब अच्छे से पक चुके हैं, ये देख पा रहे होंगे आप लोग। ये चार से 5 मिनट में टमाटर हमारे अच्छे से पक चुके हैं। चलिए तो इस तरीके से हम छिलका हटा देते हैं। आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि टमाटर अच्छे से पक चुके हैं और छिलके को छोड़ दिया है स्किन अपनी। ये देखिए, तो इस तरीके से हम छिलका हटा देंगे टमाटर का। ये देखिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे, अभी मैंने गैस ऑफ नहीं की है, गैस स्लो पे जल रही है। और इस तरीके से हम टमाटर के छिलके हटाने के बाद में अपना अगला प्रोसेस करते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। चलिए गैस को ऑफ़ कर दिया है और टमाटर को हम इस तरीके से मैश कर लेंगे। आप मैसर से भी कर सकते हैं। बस इसको अच्छे से मैश कर लेना है, बिल्कुल स्मूथ सा बना लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से मैश हो जानी चाहिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये हमने मैश कर लिया है। अब इसमें ऐड करते हैं प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज प्याज बारीक कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने हरी कटी हुई धनिया ले ली है, एकदम फ्रेश धनिया ली है मैंने। और अब इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक मैंने पहले भी डाला था तो इसलिए नमक की क्वांटिटी कम ही रखेंगे। आप जैसा नमक खाते हैं कम या ज़्यादा तो उस हिसाब से डालिएगा। अब यहाँ पे ना मैं आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ दूँगी तो इससे हमारी चटनी बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। आप चाहें तो इसमें ना आ, लाल मिर्च यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च कट करके डाली है, दो मिर्च पहले डाली थी, टोटल तीन मिर्ची मैंने ऐड की है। आप तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हमारी 5मिनट में चटपटी चटनी रेडी है। तो आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से फ्राइड tomato chutney घर पे बना लेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। फ्रेंड्स एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। ये देखिए मैंने एक बोल में निकाल लिया है कुछ इस तरीके से। फ्रेंड्स आप मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स को भी शेयर करिएगा और उनको भी हर रोज़ नई मतलब रेसिपी सीखने को मिले। तो मिलती हूँ आप लोगों से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक आप सभी को Radhe Radhe, bye bye, thanks for watching.